हेलो स्टुदेंट्स वियार लाइब नाव वेलकम तो एस एस ओनलाइन क्लास एस आयम अंकेट बहुत एंड गोंग तो इस चैप्टर नंबर सेवंथ चंजर्वेशन ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स ओके इस्टुदेंट्स बायो डाइवरस्टी टॉपिक पर थे ओके एमंस्टु अल्डी कंपोनेंटस ऑफ अवरप स्टु protective एक एक एक्वालजिकल वेलस होता है नेच्रल एक all the components of our environment जितने भी हमारे सारे components environment में present है यह एक ecological balance होता है डिफ्रेंट organisms are dependent on each other ठीक है डिफ्रेंट जो organisms होते हैं वो हर दूसरे पर depend होते हैं दूसरे अधर जो organisms होते हैं उन पर सबस्क्राइब एक डिफ्रेंट कर रहा हो ठीक है धियर इस करेंट लिए अन्यौर्मस एमाउंप जेनल कन्सर्ण ओर दी ट्रेड ऑफ बिलोजिकल दिवर्सटी ट्रेंट आपके बिलोजिकल दिवर्सटी ट्रेंटम्स पर और चौन्स और दी थेट दहुत सारा प्रेशर है इस दी कॉस और इस दी रेट इस पीसिस आर बाया बिकमिंग एक्ष्टनिक्ट डीव टू हुमेन इंटर फेंज उके इसकी वजए से क्या हो रहा है इंटर फेर की वजह से जो इस पीसिस हैं प्रजातियां है दूसरे एनिमल्स की यह प्लांट्स की बिकमिंग एक्स्टनेट विलूप्त होती जा रही बरबाद होती जा रही नश्ट होती चली जा रही है ठीक है है सो कौन्क्लूजन्स और कंसर्वेशन सोफ बायो डाइवरसटी है इस फॉल्विंग आप्जेक्टिव्स ओके प्रोटेक्शन्स ओफ दी इन्वार्मेंट वाइड रेगुलेटिंग रेगुलेटिंग नेट रेइन्फॉल एट्सेक्टरा मेंट को प्रोटेक्शन दी जा सक सकते हैं add water of purification okay and preservation of soil fertility और स्वाइल की जो ताकत है फरेटल्टी है ठीक है उसको प्रिजर्व करके भी हम help कर सकते हैं help to maintain a balance in the availability of food इस balance को maintain कर सकते हैं food की availability से in the form of food chains ठीक है food chains के तुरू और फूड वेप्स ऑके बायो इस्पेर reservoirs are areas biospare reservoirs are areas meant for conservation of biodiversity by the reservoirs जो है आर एरियास एरियास and meant for conservation of biodiversity का मेंट बताते हैं and the biospare reservoirs are the areas और जो biospare reservoirs area meant for conservation of biodiversity और इसका हम biodiversity के conservation को भी समझाते हैं ठीक है इट help to maintain the biodiversity यह biodiversity के maintenance में help करता है and culture of that area और उस एरिया की culture को भी सेफ रखता है यह में also contain other protected areas यह अपने साथ साथ दूसरे अधर जो एरियास उनको भी प्रोटेक्ट करता है फॉर एक्जांपल दी कि पैच मराही बाइस पेर reservoir reserve in मद्ध प्रदेश consists of one national park named सत्पुरा जो पच्छ मराही बाइस स्पेर रिजर्व है इन मद्ध प्रदेश में consist करता है वन नेशनल पार्क को नाम के है उसका सत्पुरा and two wildlife centuries और दो wildlife centuries है बोरी एंड पैच मराही ओके सु आइधिंक समझ में यह क clown गया एतना topic क 4000 सोव बायो-डाइवर्सटी कि कैसे बायो-डाइवर्सटीतीज अ कि इसी बर्बाद होती जा रही है नस्ट होती जा रही ठीक है। मतolम नीचे साइड आती जा रही है है जबकि उसका ौनकरेमेन कोना एक कैसे कैसे वह उसको खराब किया झाल रहा है ठीख राब होती चली जा रही है डिफॉरेस्टेशन मीन्स क्लिरिंग और फॉरेस्टेशन का में तुम यह होता है उसका यूज बहुट सारे यूज करना such as building houses and factories manufacturing furniture and as fuel the cleared land is used for industrialization जो clear land होती है is used for industrialization और जो यह जब clear हो जाती land पेड़ों काटके ठीक है wildlife को खतम करके तब वहां पे industries और urbanization का setup किया जाता है there is a worldwide demand for wood to be used in construction okay there is worldwide demand यह पूरे दुनिया के demand for wood wood के लिए to be used in construction paper industry etc ठीक है construction paper industries में wood का use होता है तो बहुत सारी वर्ड में इसकी demand है increasing urbanization and commercial urbanization जो cities areas होते है increasing urbanization and commercial and industrial exposure has resulted in a degraded environment ठीक है यह environment को क्या करता जा रहा है ठीक है डिक डिक्रेट मींस नीचे खिसकाता चला रहा रहा खराब करता चला जा रहा है ठीक है एंड जोग्रफी ओफ डैट एरिया और उस एरिया की जोग्रफी भी जिसकी वजह से वह जाना जाता है वह भी खतम हो रही है एंड इकंट्री ऑके आप तौनिंसिएशिएशिव लकाल होनं में है स्याहिएच वी या जोटा है फैसल में है तो ब सुटाइस पर आ enact 옆 तेंस तो आप खत्रे में डाल रहे हैं इससे ग्लोबल वार्मिंग का खत्रा और ज्यादा बड़ता चला जा रहा है उसकी बात कॉंटिनेंट की बात नहीं चले यहां पूरी होल अर्थ खत्रे पर आ रही है ठीक है तो डिफॉरेस्टेशन इजा सटेनल कॉंट्रिब्यूटर्स अब जा खत्रुक्टिज ए लुवल वर्मिंग का मास DESTRUCTIONS OF FOREXT FOR INDESTIALISATIONS AND ARBANIZATIONS COPELD WITH THE BURNING OF FOREST PROTECTS IN ORDER TO CLEAR LAND RELEASES ENORMUS AMOUNT OF CARBON CARBON DIOXIDE INTO THE ATMOSPHERE सब्सक्रिए तो की ऐड़ीं मास्ट डिस्ट्रक्शन ओफ फॉरेस्ट जो फॉरेष्ट को डिस्ट्रक्ट किया जा रहा है। प्रॉर भॉर्जयसेशन और बनाइजेसेशन के लिए कुपल्ड विद दी बर्निंग तो फॉरेस्ट जंगलों को जलाए जा रहा है प्रोटेक्ट प्रोटेक्ट इन ओर्डर टु क्लियर ठीक है उनको साफ करने के लिए क्लियर लैंड के लिए रिलीज इनॉर्मस एमाउंट ओफ कार्बन डायोकसाइड इससे बहुत ज्यादा रिलीज होती है यह कार्बन डायोकसाइड और जो हमारे एक्मॉस्फियर में क्या होती है घुल जाती है और एक्मॉस्फियर क्या करता है कार्बन डायोकसाइड हीट भी बहुत करता है ठीक है इन्टु दी अट्मॉस्फियर ठीक है इंक्रीजिंग टैंप्रेचर पॉल्यूटेट लेवल एंड डिप्लेटिंग ग्राउंड वाटर रिजल्स इन डिस्टर्बेंस ओफ दी इंटायर एक्मॉस्फियर बैलेंस ठीक है जो इनक्रीचर इंक्रीज होता जा रहा है इससे इकलोजिकल बैलेंस जो है वो क्या होता जा रहा है ठीक है तो आज का टॉपिक यहीं तक करते हैं डेट डाल दिते हैं तो अगली बार भूलेंग नहीं क्योंकि कुछ आज पार्ट प्रीवियस भी रीड गरते चले गए जब लास्ट में आया तम मुझको पता चला इ है यह तो क्लियर हो चुका था कोई बात नहीं पढ़ाई कोई बुरी चीज नहीं है ओके रिवीजन हो गया इसी बहाने आपका सो बाय टेक केर